प्यारे दोस्तों नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। आज के इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में मैं छत्तीसगढ़ के चार जिले कोरबा, बलरामपुर, दंतेवाड़ा, बलौदाबाजार, भाटापारा में संचालित एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय में स्टाफ नर्स, प्रयोगशाला परिचारक, ग्रंथपाल, कंप्यूटर अनुदेशक, योग शिक्षक, टीजीटी, पीजीटी सहित कुल पंचानवे पदों पर भर्ती होनी है, उसकी जानकारी देने वाला हूं। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले ताकि इसी प्रकार के नए वीडियो का अपडेट आपको तुरंत मिलते रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यह वीडियो। देखिए, बलौदाबाजार भाटापारा के लिए दो छः दो हज़ार बाईस की स्थिति में यह विज्ञापन जारी किया गया है। एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय सोनाखान विकास खंड कसडोल जिला बलौदाबाजार भाटापारा में शैक्षणिक सत्र 2022-23 के लिए हिंदी और अंग्रेजी माध्यम सीबीएसई पैटर्न पर शाला संचालित हेतु निर्धारित मानदेय पर अतिथि शिक्षकों के लिए भर्ती की जानी है। इसके लिए कौन-कौन से पोस्ट है ये मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। देखिए, हिंदी माध्यम के लिए इस प्रकार से पोस्ट है। हिंदी माध्यम, पीजीटी, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, रसायन, भौतिकी, जीव विज्ञान, इन सभी के लिए एक एक पोस्ट है। इसके लिए जो योग्यताएं हैं संबंधित विषय में स्नातकोत्तर प्लस बीएड और न्यूनतम पचास प्रतिशत होना चाहिए। उसके देखिए जो अंग्रेजी माध्यम, हिंदी माध्यम दोनों के लिए तो टीजीटी हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, गणित, सामाजिक अध्ययन, इस प्रकार से हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यम के लिए संबंधित विषय में स्नातक एवं बीएड की उपाधि न्यूनतम पचास प्रतिशत होना चाहिए। प्रयोगशाला परिचाल परिचारक, ग्रंथपाल, खेलकूद प्रशिक्षक, योग अनुदेशक और स्टाफ नर्स, कंप्यूटर अनुदेशक, इन सभी के लिए एक एक पोस्ट है। खेलकूद प्रशिक्षक, योग अनुदेशक के लिए दो पोस्ट है। व्यायाम एवं खेलकूद, एक महिला मुक्त, एक अनुसूचित जनजाति के लिए। उसके बाद देखिए संबंधित विषय में स्नातक न्यूनतम पचास प्रतिशत होना चाहिए। आयु की गणना जो है एक एक दो हज़ार बाईस की स्थिति में न्यूनतम इक्कीस वर्ष और अधिकतम पैंतीस वर्ष होना चाहिए और छत्तीसगढ़ का मूल निवासी होना चाहिए, मतलब छत्तीसगढ़ के किसी भी जिले के जो निवासी है वो आवेदन कर सकते हैं। पीजीटी के लिए इस प्रकार से आ, इनके लिए योग्यताएं दी हुई है, ये इसको आप देख लीजिए। टीजीटी के लिए ये योग्यताएं हैं, न्यूनतम क्या क्या है वो मैं आपको पहले बता दिया हूँ। प्रयोगशाला सहायक, ग्रंथपाल, खेलकूद प्रशिक्षक, योग अनुदेशक, स्टाफ नर्स के लिए ये सभी डिग्री अनिवार्य है। उसके बाद कंप्यूटर अनुदेशक के लिए ये, और बाकी जो है आवेदन की स्क्रूटनी उपरांत शैक्षणिक योग्यता में प्राप्त अंकों की वरीयता के क्रम में पात्र सूची एवं अपात्र सूची का प्रकाशन जिले के वेबसाइट में कर दी जाएगी, इस वेबसाइट में कर दी जाएगी। या ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल टेलीग्राम से जुड़ जाए, वहां आपको तुरंत इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा।
आपको क्या क्या दस्तावेज लगाना है, क्या क्या सेंड करना है, ये आपको पंद्रह में दी हुई है। आपको आवेदन कैसे करना है ये मैं आपको आगे बता दे रहा हूँ। तो आवेदन की प्रक्रिया क्या है देख लीजिए। तो आवेदन की प्रक्रिया जो है दस छः दो हज़ार बाईस तक कार्यालयीन समय ऑफलाइन आवेदन पत्र क्रमांक जो है कार्यालय सहायक आयुक्त आदिवासी विकास बलौदाबाजार जिला बलौदाबाजार भाटापारा के कक्ष क्रमांक छियासी में स्वयं उपस्थित होकर या स्पीड पोस्ट के माध्यम से एवं कार्यालय के ईमेल आईडी या आप ईमेल के जरिए ईमेल दिए दिया हुआ है, इस ईमेल के जरिए भी आप आवेदन कर सकते हैं। आपके पास जितने भी जो दस्तावेज है पंद्रह नंबर में दिखाया गया उस दस्तावेज को आप स्कैन करके उन्हें भेज सकते हैं। कौन से पोस्ट के लिए आप नाम लिख करके आप आवेदन कर सकते हैं। तो ये एक बढ़िया सुविधा है, आप ईमेल के माध्यम से कर सकते हैं या स्पीड पोस्ट के माध्यम से या स्वयं जा कर के आप सेंड कर सकते हैं। देखिए, कोरबा जिला के लिए दिनांक एक छः दो हज़ार बाईस की स्थिति में प्रेस विज्ञप्ति जारी किया गया है। एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय में शैक्षणिक सत्र दो हज़ार बाईस तेईस के लिए अस्थायी रूप से मानदेय पर रिक्त पदों हेतु अतिथि शिक्षकों का वॉक इन इंटरव्यू की सूचना। वॉक इन इंटरव्यू कब किया जाएगा? तो सात छः दो हज़ार बाईस को सुबह दस बजे से वॉक इन इंटरव्यू का आयोजन रखा गया है। संस्था का नाम और पद का विवरण देखिए क्या क्या है। तो संस्था का नाम एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय जो छुरी कला जिला कोरबा के लिए टीजीटी संगीत शिक्षक, टीजीटी व्यायाम शिक्षक और इनके लिए एक एक पोस्ट इस प्रकार से निर्धारित है। एकलव्य आदर्श आवासीय लाफापाली जिला कोरबा के लिए टीजीटी संगीत शिक्षक के लिए एक पोस्ट है, टीजीटी व्यायाम शिक्षक के लिए दो पोस्ट है। उसके बाद एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय रामपुर पोड़ी उपरोड़ा, इसके लिए ये अंग्रेजी माध्यम के लिए, तो इसके लिए टीजीटी अंग्रेजी, टीजीटी सामाजिक विज्ञान, टीजीटी व्यायाम के लिए एक एक पद, इस प्रकार से कुल नौ पदों के लिए भर्ती होनी है। बारहवीं अंग्रेजी माध्यम से उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। इसके लिए जो अंग्रेजी माध्यम है उसके लिए और हिंदी माध्यम के लिए ऐसा कोई आवश्यकता नहीं है। तो आपको सात छः दो हज़ार बाईस को दस बजे से वॉक इन इंटरव्यू में पहुंच जाना है। इसके लिए जो आवेदन का फॉर्मेट क्या है मैं आपको आगे दिखा दे रहा हूँ। उस फॉर्मेट में आपको लेकर के आपको जाना है। तो इस फॉर्मेट में आपको सात जून दो हज़ार बाईस को जो वॉक इन इंटरव्यू तिथि है उस डेट में इस फॉर्मेट में भर के आपको लेकर के जाना है। ये आवेदन का प्रारूप आपको टेलीग्राम ग्रुप ग्रुप में मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके देख सकते हैं। उसके बाद इसके लिए जो क्या क्या सर्टिफिकेट लगेगा, तो ये सर्टिफिकेट लगने वाला है। ये सभी सर्टिफिकेट आपको उसमें फॉर्म में अटैच करके लेकर के जाना है जो जो आपके पास है। देखिए, जो आवेदन पत्र प्रस्तुत करने की प्रक्रिया है वो इस प्रकार है कि सात छः दो हज़ार बाईस को दोपहर दो बजे के उपरांत प्राप्त होने वाले आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा। तो आपको दो बजे से पहले आवेदन प्रस्तुत कर देना है। वॉक इन इंटरव्यू कुल पचास चालीस अंक का होगा।
इस प्रकार से इसमें जो अतिरिक्त अंक ये दिए हुए हैं, इसको आप बारीकी से आप अवलोकन कर लें। इसके बाद मैं आपको आगे बता रहा हूँ और दूसरे जिला में जो वैकेंसी आए हो उसके बारे में। अब देखिए दंतेवाड़ा जिला के लिए तो तीस पाँच दो हज़ार बाईस की स्थिति में यह प्रेस विज्ञप्ति जारी जारी किया गया है। जिले में संचालित एकलव्य विद्यालय हेतु कालखंड आधारित अतिथि शिक्षक हेतु आवेदन आमंत्रित किए जाने के लिए, तो यहाँ जो है टीजीटी और अन्य पदों की पूर्ति हेतु 9 जून 2022 एवं 10 जून 2022 प्रातः 11 बजे से शाम 4 बजे तक वॉक इन इंटरव्यू कार्यालय सहायक आयुक्त आदिवासी विकास दंतेवाड़ा में आमंत्रित किए जाते हैं। रिक्त पदों का विवरण इस प्रकार से दिया हुआ है। टीजीटी गणित के लिए एक पोस्ट है, टीजीटी संगीत शिक्षक के लिए एक, टीजीटी व्यायाम शिक्षक के लिए एक, स्टाफ नर्स के लिए एक। कहाँ के लिए है ये? एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय कटे कल्याण के लिए हिंदी माध्यम के लिए। इसके लिए योग्यताएं जो है मैं पिछले बताया हूँ जो फर्स्ट में, उसी प्रकार से इनके लिए योग्यताएं रखा गया है। एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय गीदम के लिए, तो गीदम ये क्या है? अंग्रेजी माध्यम के लिए है। तो टीजीटी हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान सभी के लिए एक एक पोस्ट निर्धारित की गई है। टीजीटी के लिए स्नातक होना चाहिए और बीएड ये अनिवार्य है। टीजीटी संगीत शिक्षक, टीजीटी व्यायाम शिक्षक एक एक पोस्ट है। किस कहाँ के लिए ये? गीदम के लिए। उसके बाद देखिए एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय गीदम के लिए ही है ये स्टाफ नर्स और कंप्यूटर अनुदेशक। उसके बाद कुआकोंडा के लिए, तो कुआकोंडा के लिए टीजीटी ये क्या है? अंग्रेजी माध्यम, यहाँ भी अंग्रेजी माध्यम है। टीजीटी में सभी विषय के लिए एक एक पोस्ट है। उसके बाद टीजीटी शिक्षक, टीजीटी व्यायाम शिक्षक, स्टाफ नर्स के लिए एक एक पोस्ट है। एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय कुआकोंडा के लिए जो कंप्यूटर अनुदेशक ये है। उसके बाद हिंदी माध्यम, एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय हिंदी माध्यम दंतेवाड़ा के लिए, तो दंतेवाड़ा के लिए टीजीटी के लिए सभी विषय का एक, उसके बाद संगीत शिक्षक के लिए एक, व्यायाम शिक्षक के लिए एक, स्टाफ नर्स के लिए एक, इस प्रकार से इनके लिए योग्यताएं रखी गई है और साथ में योग्यताएं रखी गई। ये शर्तें हैं, ये शर्तें आप देख लीजिए। एक जून की स्थिति में 21 वर्ष और अधिकतम 40 वर्ष से अधिकतम नहीं होना चाहिए। उसके बाद देख लीजिए एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय जो गीदम और कुआकोंडा अंग्रेजी माध्यम में संचालित संस्था है, इसलिए इन संस्थाओं में अध्यापन कार्य हेतु अंग्रेजी माध्यम से शिक्षा ग्रहण करने वाले आवेदकों के आवेदन ही मान्य किए जाएंगे अंग्रेजी माध्यम के लिए। हिंदी माध्यम के लिए कोई बाध्य नहीं है। और ये आवेदन का प्रारूप है, इस प्रारूप में आपको आवेदन उस दिन वॉक इन इंटरव्यू जिस तिथि को होगा उस तिथि में आपको लेकर के जाना है। ये आवेदन का प्रारूप है। तो आवेदन आपको कब कहाँ प्रस्तुत करना है ये आपको पता चल गया। तो आठ और नौ, नौ और दस जून को इंटरव्यू होना है, उस डेट पर आपको लेकर के जाना है।
दंतेवाड़ा में प्लेसमेंट कैंप का आयोजन किया गया है। जिला रोजगार एवं स्वरोजगार मार्गदर्शन केंद्र प्लेसमेंट कैंप का आयोजन किया गया है आठ छः दो हज़ार बाईस दिन बुधवार को ग्यारह बजे से तीन बजे तक। इसके बाद मैं आपको एकलव्य विद्यालय बलरामपुर में जो भर्ती होनी है कुल तीस पदों के लिए उसके बारे में बताऊंगा। बस इसके लिए थोड़ा सा समय ले लेते हैं। देखिए, इसके लिए एडवाइज़र के लिए एक पोस्ट है, अकाउंटेंट के लिए दो पोस्ट है और बैंक ऑडिटर के लिए एक एक पोस्ट है। इसके लिए शैक्षणिक योग्यताएँ जो एडवाइज़र के लिए C A C M inter और इसके लिए B com M com Tally और B com M com bank auditor के लिए, और इसके लिए इन इस प्रकार से सैलरी रखा गया है। और पद स्थापना A S Chauhan and company Dantewada main road Dantewada. इसके लिए वॉक इन इंटरव्यू का आयोजन आठ छः दो हज़ार बाईस दिन बुधवार को ग्यारह बजे से किया जाएगा। अब आगे हम देखते हैं एकलव्य विद्यालय बलरामपुर में भर्ती हो रही है उसके लिए। देखिए, इसके लिए जो संशोधित प्रेस विज्ञप्ति एक छः दो हज़ार बाईस की स्थिति में जारी की गई है। एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय में शैक्षणिक सत्र दो हज़ार बाईस तेईस के लिए अस्थायी रूप से मानदेय रिक्त पदों हेतु शिक्षकों के आवेदन आमंत्रण की सूचना। वॉक इन इंटरव्यू का जो आयोजन तीन छः दो हज़ार बाईस को होना था, जिसको कुछ कारणों से स्थगित की गई है और वॉक इन इंटरव्यू का आयोजन नौ छः दो हज़ार बाईस को प्रातः ग्यारह बजे से की जाएगी। तो ग्यारह बजे से चार बजे तक वॉक इन इंटरव्यू का आयोजन किया जाएगा। तीन छः दो हज़ार बाईस को होना था, कुछ कारणों से इसको वो निरस्त करके नौ छः दो हज़ार बाईस को किया जाएगा। तो इसके लिए कुल तीस पदों पर भर्ती होनी है। देख लीजिए, इसके लिए जो पदों का विवरण इस प्रकार से टीजीटी गणित अंग्रेजी माध्यम के लिए छः, टीजीटी अंग्रेजी के लिए छः, टीजीटी विज्ञान के लिए छः, टीजीटी कला के लिए अंग्रेजी माध्यम में छः और पीजीटी भौतिक शास्त्र के लिए हिंदी माध्यम में एक, पीजीटी गणित हिंदी माध्यम के लिए दो, पीजीटी रसायन शास्त्र हिंदी माध्यम के लिए दो, पीजीटी कृषि के लिए हिंदी माध्यम में एक। इसके लिए जो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता इस प्रकार से दी हुई है। जो टीजीटी के लिए स्नातक और बीएड होना चाहिए। उसके बाद उपरोक्त पदों पर भर्ती हेतु पात्रता एवं शर्तें आवेदन पत्र प्रारूप कार्यालय सहायक आयुक्त आदिवासी विकास बलरामपुर के सूचना पटल पर चस्पा कर दी गई है। और ज़्यादा जानकारी के लिए आप W W W dot Balrampur dot government dot in पर जा कर के डाउनलोड करके देख सकते हैं। इसके लिए जो आवेदन का प्रारूप ये है, आवेदन पत्र जमा करने की अंतिम तिथि नौ छः दो हज़ार बाईस शाम चार बजे तक रहेगी। वहाँ आप जा कर के आपको आवेदन प्रस्तुत करना है इस फॉर्मेट में और उसके बाद आपसे आपका इंटरव्यू लिया जाएगा। तो दोस्तों, इसी प्रकार के नए नए अपडेट पाने के लिए आप मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें और अपनों अपने जो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।